करते हैं बनाना इसके लिए हम लेंगे एक कप काड़ा दही अब हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून काली मिर्च वन टीस्पून लेमन जूस देड़ चम्मच बुना हुआ जीरा सेका हुआ जीरा आधा चम्मच चाथ मसाला एक चम्मच गरम मसाला आधा चम्मच काला दमक यह मैंने यहां पर इसमें दो टेबल इस्पून भुना हुआ सेका हुआ बेशन लिया है एक चम्मच लाल मिर्च नमक अपने स्वादा नुसार अध्रक और लसन का पेस्ट इसके बाद हम यहां पर डालेंगे गरम किया हुआ दो चम्मच तेल तेल गरम करके डालने से इसमें फ्लेवर अच्छा आपका है अब हम इसको हिलाते वे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखे सारे इंग्रेडियन्स मिक्स करके मैरिनेट का यह मेरिनेट तयार कर लिया है पनीर, प्याच और केप्सिकम डालने वाले हैं यह पनीर टिका के लिए हमारा मैरिनेट बनकर तयार है आप इसको हलके हाथ से चलाएगा क्योंकि पनीर सॉफ्ट रहता है तो तूटने का भी चांस रहता है अब हम इसको पंदरा से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे आप चाहे तो इसे एक या दो घंटे के लिए भी सेट होने के लिए रख सकते हैं अब यह हमारा मेरिनेट वाला पनीर इक्तम रेडी है अब हम इसको पकाएंगे पहले मैं आपको इसे तबे पर बटा रहे हूँ जो बहुत इजी तरीका है अब हम इसे लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे यह पनीर को हमें जादा नहीं पकाना है ज्यादा पकाने से पनीर हार्ड हो जाता है तो यह अभी हमारा पनीर का सर्व करने के लिए एकदम रेडी है अब मैं आपको दूसरा तरीका बताने जा रही हूँ इसमें हम इसे डाइरिक गेस पर पकाएंगे इसके लिए हम स्टिक यूज करेंगे स्टिक में सबसे पहले हम उसके बाद पनीर उसके बाद कैपसिकम फिर से ओनियन पनीर कैपसिकम इस तरह हम पूरी स्टिक तयार कर लेंगे यह स्टिक हमारी रेडी है पकाने के लिए अब हम इसे गेस पर पकाएंगे अब हम इस स्टिक को गेस पर हाई फ्लेम पर ऐसे चारो तरफ रूमाते हुए पकाएंगे चारो तरफ से हमें इसे पकाने अच्छी तरह से हम इसे आधा पका कर भी रख सकते हैं और जब खाना हूँ तो हम इसे 10-15 सेकेंड के लिए हाई फ्लेम पर फिर से गरम करके सर्व कर सकते हैं एका हमारा रेटी है एकदम इसके साथ मैंने पूदिना और धनिया की मिक्स जटनी बनाई है जो कि बहुत टेस्टी लगती है तो आप ट्राई जरूर करियेगा थैंक यू